शुरी रादे रादे आज मैं आप सब के लिए बहुती शांदर रेस्पी लेकर आई हूं बहुत यकिन वानी है घर के समानों से आप बना सकते हैं ये दोस्तों पीजा नहीं है आज मैंने बहुती पांच मिनिट बेने वाला डोसा बनाया है आप इसे पेंकेक भी कह सकते हैं चोटे-चोटे से पेंकेक की तरह भी बना सकते हैं बहुती यम्मी लगता है इसमें कई फ्लेवर जाएंगे आप देख रहे होंगे जो देखने में इतना अच्छा गरा है तो खाने में कितना शांदार होगा तो यहां पर हम वीडियो को सुरू करने वाले हैं घर के समानों सबसे रुक्वेस्ट है जली-जली से आजाया करिए जिससे कि हम वीडियो हमारा लंबाना हो तो यहां चलिए तो यहां आप देख रहोंगे हमारा एक बैटर त्यार पड़ा हुआ है इसमें हमें थोड़ा बैटर है तो इसमें मैं आदा पाउच इनो डाले हैं थोड़ा सा मतलब आदा टी स्पून डालँगे ज्यादा नहीं डालँगी तो देखके ही डालेगा जितना बैटर हो यहां अब ऑस रहीं थोड़ा सा बैटर है अगर आपके पास ज्यादा है तो ज्यादा भी डाल सकते हैं तो यहां इससे हमें डालने के बाद दो फीच पानी डालेंगे और इसको पानी को डालकर हाँ त्यार कर लेती हूं तो जब ही आप बनाएं तभी आपको इसको मिक्स करना है इसके पहले बिल्कुल नहीं करीएगा नहीं तो यहाँ पे मैं ये खराब हो जाएगा तो यहां पर मैं आप देख रहे होंगे मैं इसको बनाने के लिए रख देती हूँ फिर मैं आपको बताऊंगी मैंने कैसे बनाया किस चीज से बनाया तो चलिए जब तक यह रेस्पी बनती रहेगी और हम सुरू करते हैं तो यहां हमने एक टवा ले लिया है तब इको मैं बिएलां लाओ लेकित आप खाते हूं भूलगा सकते अच्छे थे यहां भिस्को फैला लेती हूं किसी चीज से तो यहां चलिए मैं चमत से करें लुटी हूं बरस तो हमारा दिछाए निया ठीक है कोई बात नहीं तो यहां हमने इसके लगा लिया है कर यहां बस तवा को ज्यादा गरम होना चाहिए में यहां पर मैं नमारा पहले अलकल गरम था मैं तभी को फलक अलकल से ज़ा और यह बनाने में बहुत ही कम ताइम लगता है मैं आपको दिखा दिती हूं कि हमने कैसे करा है तवे को आपको मीडियम से लो पे रखना है क्योंकि धीमी दीमी आज पर बनाएंगे उतना ज्यादा टेश्टी बनता है और अगर आप इसे तेज आज पर करेंगे तो यह दूं का मोटा ही बनाया जाता है तो कि आप देख रहे हैं इस तरहां से वहां had to do लेंगे और यहता दूंत हमें हमेंड हथा सबाकतेकर क्ला पितुम्णboys की करने के दक दिया है च्योंकि यह ज्यादा पतला नहीं बनाया दाता है तो यहां में इसको ढग देती हूं दो से तीन मिनट के लिए हमें ढगना है यहां मैंने ढग दिया है चलिए अब हमारे साथ में रेखा जी जुड़ियां कार जी जुड़े हैं और अंकित गुपता जी है तो आज पता नहीं वीडियो ज़ादा से ज़ादा सब के कमेंट नहीं आ रहे हैं आप अपने कमेंट देंगे जब हमें पता लगेगा कि आप लोगों को हमारी रेस्पी पसंद आती है रेस्पी पसंद आए तो लाइक शेट जुरू कीजेगा यहां हमने यह सक्के घरों में समान मिल जाता है यहां हमने सूजी लिये जैसे आपको एक कप सूजी लेनी है तो एक कप पोहा लेना है तो यहां पर मैंने एक एक बाउल ले रखा है और आदा कप मैंने यहां पर मुर्वरे ले रखा है तो यह खाने वाले मुर्वरे से इन तोड़ा तवा मोटा भी होना चाहिए और भौत ही यमी लगता है क्योंकि इसमें स्वास में बहुत सारे मसाले मिले होते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा समान की ज़वत नहीं होती है और बहुत ही चटपटा यमी बनता है तो मैंने यहां पर यह वली लिए आप देख सकते हैं आप कोई सी भी कंपनी के लिए सकते हैं बहुत सारी कंपनियों के बनी बनाई आती हैं बजान में आप घर इसमें तो मैं घर की भी बता दूंगी क्योंकि हम पहले घर के ही बना के लगाया करते थे यहां अच्छे से लगानी आ जैसके आप देखने के लिए अपने बचों के सब्क लगा सकते हैं जितना उनको पसंद है अब में से अच्छे से खता दूंगी तो यहां पर अगर तो यहां इसको लगाने के बाद में थोड़ी सी हम चीज डालेंगे तो जब तक इदर सिखेगा मैं आपको सारी रेस्पे बता दूंगी हमने कैसे त्यार करी है तो यहां बस मैंने इस तरह से चीज डाल दिये थोड़ा सा हम इस पर पनीर करेंगे तो पनीर भी घर करें यह मेरा यहीं थोड़ा थोड़ा सा घर पर निकालती रहती हूं और इसमें चीज अप हमने डाला एपनीर डाला इस प्रोटिनि रिखेगा बत्चों को तो बहुती पसंद आता है क्योंकि पनीज आप सबको पता है कि इसके लिए बहुती फायदेवन दोता है थोड़ा सम धन्या डालेंगे और अभी मैं दो मिनिट के लिए इसको ऐसी छोड़ देती हूं फिस्पिक टड़का लगाएंगे पहले मैं आपको बता देती हूं हमने कैसे थ्यारी करी है तो यहां हमने इन तीनों को पीस लिया था पीसने के बाद यह इस तरह से नाप आपका ऐसी होना चाहिए एक कप होगा एक कप सूजी आदा कप मुर्वरा तो उन्हों को तीनों को पीस के इस तरह से हमने पॉड़त यार कर लिया था और इसमें दो से तीन चमस थोड़ा सा है स्थोड़ा सा धां तो आप अपने साथ से डाल सकते हैं तो यहां हमारे यह टोटल आधा कप से उपरी होगा थोड़ा सा अबने यहां भी डाले घृज ठीहिए और माध्य और बालेंगे ऊफो आप उपने यहां लेंगे हो जादा पतला नहीं आप पहले से डाल के रख दीजिए अगर आप इनों यूज नहीं करना चाहते हैं अगर सोडा खाते हैं तो दो से तीन पीन सोडा भी डाल सकते हैं और इसमा तक पाणि डाल के इसका अच्छे से घोल त्यार कर लेंगे तो कि आप देख रहोंगे किस तरह से गाड़ा हो जाता है और इस तरह से त्यार करेंगे तो यहां पे अभी टाइम लगेगा और इससे दस मिनट के लिए ज़रूर रखना है आपको रैश्ट के लिए 10 मिनट रखने के बाद क्यूकि इसमें सूजी मिलाइए सूजी रखने से क्यों होता है यह फूल जाती है तो यहां पे इस तरह पानी अभी भी कम है और जब हम इनों डालेंगे तो थोड़ा सा पानी और डाल देंगे इसको मैं दस मिनिट के लिए इस तरह से त्यार करना है रख देती हूं चलिए हम आपको आगी दिखाती हूं यह तड़का बनाएंगे तो तड़की की त्यारी कर लेते हैं यहां हमने प हाँ पे अध्याचप रखेंगे थोड़ा सा टटगे के लिए तो वीडियो को थोड़ा सा मुझे जूग करना पड़ीगा आपको की लिए नजर आ रहा है नहीं आ रहा है तो यहां पे अजना जी भी जुड़िए मैं सब के नाम पड़ूंगी च्योंकि थोड़ा सा मैं के और साथ में आपको अगर ज्यादा पॉसंद तो आप इसमें और सवान भी डाल सकते हैं मिर्च मिर्च मैं यहां पे कुछ एक पिछम चल्क चल्डब को लगां कि मिफोड़ा थोड़ा ऐसा इस पर डाल लाएं हूं और यहां पर हमाले हुआ losing तड़का लगाने है अब यहां पे हम सब टोनके डाला सब दनेंगे और हैं यहां पर यहां पर युखिन करिए दोस्तों करें यह लगता है बहुत ज्यादा नहीं अर ढया तैया त्यार होता है final पसंद आई है तो हमेशे कमेंट कीजेगा पेच बनाएं तो फॉलो करने ना भूलीगा अलका जी कुमकुम जी संघीता जी और हमारे साथ रेका गुपता जी ने भी खाया खालें फौरतिय में लग रहा है ममता मलिक जी ममता मलिक जी आप से वेदे नहीं आए थे हमने आपका नाम भी लिया था और हमारे साथ वह भी नहीं है सभीता जी भी नहीं है एक सभीता नीलम करके जो जार गंड से वह भी नहीं अंजना शर्मा जी तो यहां पे थोड़ा सा हम चिली फ्लेक डालेंगे बस यह मैं अच्छे के लिए डाली हूं मुझे अच्छा लगता है थोड से काटे कर सकते हैं। यहां पर पडोसे के भी बच्च्छों के टिफण में देते हैं तो चार पीस काटे रखेंगे तो बहुत ही अच्छा लगे गा तो हमारे साथ मुकता जी ने भी का है बहुती बढ़िया बना है और ममता जी ने भी का है रादे रादे और अलका जी ने भी का है टेश्टी लग रहा है तो इस तरह से और इसमें पीजा सोस में आप सबको पता है सारे मसाले मिक्स हो जाते तो इसे पीछ करते हैं दे सकते हैं और इस तरह से अगर आपको पसंद आती है एक बाद चेक कर लेती हूं किसी का नाम रह गया हो तो फिर ममता जी का मैंने नाम लिया है नहीं लिया है अब देश चेक कर रही हूं क्योंकि कहीं बार हो जाता है कि और नाम तो नहीं रहेगे हमारे साथ में, तो यहां पर सब के नाम हो चुके हैं, तो आज के वीडियो में यहीं कदम करती हूं, कल एक और नई रेस्पी के साथ मिलेंगे, तो यहां पर आप लोग जरूर मुझे सपोर्ट करते रहा करिए, रोज आये करिए, जब आप आते है तो जब यह अच्छा लगता है, और नहीं आते हैं, तो मुझे भी नहीं अच्छा लगता वीडियो बनाने में, तो चलिए सब को मैं बाइवय करती हूं, कल फिर एक नई रेस्पी के साथ मिलेंगे,